आईटी और सॉफ्टवेयर के क्षेत्र में काम करने वाली Subex Share कंपनी ने जून 2024 के अपने तिमाही में अपने घाटे को पिछले तिमाही से कम किया है और साथ में इस Stock वर्तमान में पूरी तरह से कर्ज मुक्त भी है। इस Stock ने पिछले कुछ सालों से निवेशकों को निराशा ही किया है, क्योंकि कंपनी ने पिछले एक साल में के सात प्रतिशत की गिरावट दर्ज की है। कंपनी की शुरुआत। सुभाष मेनन द्वारा Subex लिमिटेड कंपनी की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में हुई है। ये विश्व स्तर की ऑपरेशन सपोर्ट सिस्टम सॉल्यूशन करने वाली एक लीडिंग कंपनी है। इनको क्लाइंट में अधिकतर टेलीकम्युनिकेशन सर्विस की कंपनी आती है। कंपनी की कामकाज। Subex Share कंपनी ने अपने कामकाज का विस्तार भारत सहित सत्तर अन्य देशों में करने में कामयाब हुई है। ये कंपनी के अगर हम कामकाज की बात करें तो ये company revenue assurance, fraud management, credit risk management, route option और कॉस्ट मैनेजमेंट पर सेवा का काम करती है। जून 2024 का तिमाही प्रदर्शन। शुरू में हम वर्तमान में जो जून 2024 में पहले तिमाही है उसका प्रदर्शन देखते हैं तो कंपनी ने चौंसठ दशमलव नौ आठ करोड़ के नेट सेल्स पर पंद्रह दशमलव नौ चार करोड़ का घाटा पेश किया है। पिछले तिमाही का प्रदर्शन। अगर हम पिछले तिमाही में जाए जो मार्च 2024 में पेश हुए थे, वहां पर कंपनी ने पैंसठ दशमलव शून्य चार करोड़ के नेट सेल्स पर एक सौ अड़सठ दशमलव सात दो करोड़ का घाटा पेश किया था। पिछला साल का प्रदर्शन। सालाना तौर पर अगर हम पीछे जाए तो जून 2023 के पहले तिमाही में कंपनी ने चौंसठ दशमलव नौ एक करोड़ के नेट सेल्स पर अठारह दशमलव आठ तीन करोड़ का घाटा पेश किया था। कंपनी की वित्तीय स्थिति। Subex Share कंपनी की वित्तीय स्थिति अच्छी कहे जा सकती थी, लेकिन कंपनी में एक कमी है। कंपनी की प्रमोटर्स की होल्डिंग शून्य प्रतिशत की है, पर कंपनी के ऊपर कोई भी कर्ज नहीं और साथ में कंपनी का मार्केट कैप एक हज़ार सात सौ छत्तीस दशमलव पाँच नौ करोड़ का है। पिछले एक साल में सात प्रतिशत की गिरावट। पिछले साल से कंपनी ने अपने हर तिमाही में घाटा ही पेश किया है, जिस कारण निवेशकों को भी इस Stock ने पिछले एक साल में सात प्रतिशत की गिरावट तो पिछले छह महीने में पच्चीस प्रतिशत से अधिक गिरावट दर्ज की है। डिस्क्लेमर, आपने जो न्यूज़ पढ़ी उसका मकसद केवल आपको जानकारी देना है। हमारी channel equity news stock market के कंपनी की latest news, bonus, dividend IPO की इंफॉर्मेशन देने का काम करती है। भारतीय Share Market जोखिम के अधीन होता है, जिसे आपका आर्थिक नुकसान हो सकता है, जिससे निवेश करने से पहले किसी विशेष सलाहकार की सलाह लेना आवश्यक है और हमारी चैनल सेबी द्वारा रजिस्टर्ड भी नहीं है।